हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं बताऊंगा कि आपका अगर Laptop का keyboard काम नहीं कर रहा है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको तीन स्टेप बताने जा रहा हूं जिससे हो सकता है कि आपका Laptop का keyboard काम करने लगे। तो दोस्तों चलिए यह video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप विंडो पर क्लिक करेंगे राइट साइड, उसके बाद डिवाइस मैनेजर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा keyboard का, उस पर क्लिक करेंगे राइट साइड। तो एक स्टैंडर्ड पी एस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अनइंस्टॉल डिवाइस पे क्लिक करेंगे, अनइंस्टॉल कर लेंगे। तो उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल आपको रीस्टार्ट करना होगा दोस्तों। तो देखेंगे आप रीस्टार्ट करने के बाद कि आपका Laptop काम करने लगा है। अगर आपका Laptop फिर भी काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों इसके लिए फिर आप सेकेंड स्टेप को फॉलो करेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे सेकेंड स्टेप पे चलते हैं। सेकेंड स्टेप के लिए आप फिर से राइट साइड क्लिक करके सेटिंग पे जाएंगे। अपडेट एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों आपका हो सकता है कि विंडो अपडेट ना हो, तो आप सिंपल अपडेट का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका दिखेगा, आपको अब keyboard का ड्राइवर अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, तो आप उसे अपडेट कर लेंगे। थर्ड स्टेप के लिए दोस्तों आप कोई भी ब्राउज़र खोल लें। चलिए दोस्तों मैं गूगल क्रोम खोल रहा हूँ। उसके बाद आपको गूगल क्रोम में जाकर जिस भी कंपनी का आपका Laptop है दोस्तों, सिंपल आप मान लीजिए मेरा दोस्तों लेनोवो का है, तो सिंपल आप लेनोवो सपोर्ट जाकर आप टाइप करेंगे। मान लीजिए आपका एचपी का है तो आप एचपी सपोर्ट टाइप करेंगे दोस्तों, जैसा कि मैंने टाइप किया लेनोवो सपोर्ट। फिर उसके बाद आपको ड्राइवर अपडेट का ऑप्शन दिखेगा दोस्तों, उस पर आप क्लिक करेंगे राइट साइड। डायरेक्ट प्रोडक्ट पर क्लिक करेंगे दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होंगे पेज पर जिस भी कंपनी का मेरा Laptop है सिंपल आ गया है सामने। तो फिर इसके बाद आपको ऑप्शन दिखेगा एक ड्राइवर सॉफ्टवेयर का दोस्तों, तो उस पर क्लिक करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं manual update, automatic driver update, फिर एक स्टार्ट स्कैन का ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों, तो आप स्टार्ट स्कैन पे क्लिक करेंगे। तो कुछ समय लगेगा दोस्तों, और जो भी अगर आपका ड्राइवर अपडेट नहीं होगा दोस्तों तो हो सकता है कि अपडेट पहले से भी हो सकता है। अगर आपका लेनोवो का अपडेट नहीं होगा दोस्तों तो वो अपडेट हो जाएगा। जैसा कि अपडेट हो रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं।
जैसे कि देख रहे हैं दोस्तों, स्कैन हो रहा है मेरा लैपटॉप। जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि मेरा लैपटॉप जो है अब ड्राइवर अपडेट है दोस्तों पहले से ही। तो दोस्तों मेरे लैपटॉप में जैसे कि आप देख रहे हैं no driver update are required. तो दोस्तों आपका हो सकता है कि ड्राइवर अपडेट ना हो तो इसलिए आपके लैपटॉप के कीबोर्ड में प्रॉब्लम आ सकता है। तो ऐसे तो दोस्तों अस्सी परसेंट तक प्रॉब्लम लोगों का सॉल्व हो जाता है, जो जो मैंने आपको स्टेप बताया है। हो सकता है बीस परसेंट तक का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है दोस्तों। तो इसके लिए सिंपल आपको अगर आपके हार्डवेयर में प्रॉब्लम हो तो आपको सर्विस सेंटर जाना होगा दोस्तों। ऐसे तो यूट्यूब पे आपको video देखने को मिलता होगा कि आपको कीबोर्ड खोलने का कोई ऑप्शन बताएगा। तो सिंपल हम ये कहूँगा कि आप कीबोर्ड नहीं खोलिएगा दोस्तों, आप सिंपल आप सर्विस सेंटर जाएँ।